आने वाले दिनों में गेहूं और इससे बनने वाले प्रोडक्ट्स की कीमतों में इजाफा हो सकता है, क्योंकि सरकारी गोदामों में गेहूं का स्टॉक पिछले एक साल के मुकाबले आधा रह गया है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इस महीने की शुरुआत में राज्य के गोदामों में गेहूं का स्टॉक कुल इक्कीस मिलियन टन था, जो एक नवंबर दो हज़ार इक्कीस को बयालीस मिलियन टन से कम था। लेकिन सरकार ने इकतीस दिसंबर को समाप्त होने वाली तिमाही के लिए बीस दशमलव पाँच मिलियन टन के आधिकारिक का लक्ष्य रखा था, जो थोड़ा अधिक है। वहीं आपको बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार एक अक्टूबर को सरकार द्वारा संचालित अन्न भंडार में गेहूं का भंडार बाईस दशमलव सात मिलियन टन था। तब केंद्र सरकार ने खुदरा बाजार को नियंत्रित करने के लिए गेहूं रिलीज किया था। ऐसे भी सरकार आटा और बिस्कुट निर्माताओं जैसे थोक खरीदारों के लिए नियमित रूप से गेहूं रिलीज करती रहती है। ऐसे में जानकारों का कहना है कि यही वजह है कि सरकारी गेहूं स्टॉक में कमी आ रही है। आपको बता दें कि बीते मई महीने में केंद्र सरकार ने गेहूं की बढ़ती कीमतों पर लगाम लगाने के लिए इसके निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया था। तब से गेहूं की कीमत सत्ताईस फीसद तक बढ़ चुकी है। अब वहीं केंद्र सरकार का मानना है कि गेहूं की नई फसल आने पर स्टॉक में इजाफा होगा और कीमत में कुछ हद तक कमी आएगी। वहीं उत्पादक और व्यापारियों का कहना है कि अगले साल की शुरुआत में नए सीजन की फसल के बाजार में आने तक भारतीय गेहूं की कीमतें ऊंची रहने की उम्मीद है। यदि मौसम की स्थिति अनुकूल रहती है और मार्च और अप्रैल की फसल के दौरान तापमान में असामान्य रूप से वृद्धि नहीं होती है तो भारत का गेहूं उत्पादन दो हज़ार इक्कीस के एक सौ नौ दशमलव पाँच नौ मिलियन टन के स्तर पर वापस आ सकता है। जबकि भारतीय किसानों ने एक अक्टूबर से अब तक चार दशमलव पाँच मिलियन हेक्टेयर में गेहूं की बुआई की है। खास बात यह है कि यह आंकड़ा पिछले साल की तुलना में नौ दशमलव सात फीसद अधिक है। वहीं स्थानीय गेहूं की कीमतें को देखा जाए तो वो रिकॉर्ड छब्बीस हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति टन पर पहुंच चुकी हैं, जो मई में निर्यात पर प्रतिबंध के बाद से लगभग सत्ताईस फीसद अधिक है। हालांकि सरकार का कहना है कि अभी भी चिंता की कोई बात नहीं है, क्योंकि सरकार के पास अपने गोदामों में गेहूं और चावल दोनों का संतोषजनक स्टॉक है। आपको बता दें कि अभी फिलहाल उम्मीद की जा रही है कि आगे चलकर गेहूं की कीमतों में इजाफा देखने को मिल सकता है। Bureau report, Market Times T V.